बचे आज मैं आपके साथ उस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूं जिस टॉपिक को आपने रोज मर्रा की जिन्दगी में बड़ी बार प्रैक्टिकली देखा होगा जा किसी से सुना होगा बट उसका बायलोजिकल जो एक्सप्रेंडिक्शिन है वो आपको 100% नहीं पता थी यह कुछ ऐसी चीजे हैं जो हम देखते हैं बट हम उस प्रोसेस को कभी एक्सप्रेंड करते नहीं है या फिर हम उस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं और आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक को डिसकुस करने से पहले मैं कुछ इंग्जेंपल कोट करना चाहूंगा ज़्चे आपने देखा होगा है कि जो टॉक्त बच्च जिसे हम डेखिलिंग कहते हैं वो हमेश्य अपनी निदहर को फालौ करते रहते जहां मदर जाती है उसके पीछे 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 उसके इसे तरीके से आपने देखा होगा acre जब इसे तरीके से आपने देखा होगा कि बच्चा all of sudden secure feel करता है और वो चुप हो जाता है मुझे बताइए कि आपने कभी सोचा है कि उस बच्चे को कैसे बदा चलता है कि ये मेरी मदर है and I am totally secure, no तीसरी example, आपने देखा होगा कि जब भी गाएं बच्चडे को जनम देती है तो जनम देने के बाद वो गाएं जो है उसे अच्छी तरीके से लिकिंग करती है लिकिंग करने का मतलब होता है चाटना ले मैं में हम ही लगता है शायद वो सको साफ कर रही है क्योंकि उसकी बाड़ी के ओपर काफी जदा फ्लूड लगा होता है अमनेटिक फ्लूड वो तब को पता ही है तो हम यह ऐसे लगता है शायद वो सकी बाड़ी को साफ कर रही हो लेकिन ऐसा चैसा नहीं होता क्या इन तीनों इंग्जेंपल का आपस में कोई कोनेक्शन है क्या कुछ ऐसा है कि जो मैं बताना चाहता हूं और आप उस परिक कर रहे हैं जा नहीं कर रहे हैं थोड़ी सी बात को मैं आगे बढ़ाते हुए आपको कुछ पूछना चाहता हूं कि आपने कभी देखा है जब किसी इंटरनेट में देखा होगा कि किसी एक बच्चे को जब किसी एक आदमी को डखलिंग फालो कर रही है रादर देन अपनी मदर को फालो करें जब फिर आपने ये भी देखा होगा कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के थोड़े दरम्यान के अंदर ही उसकी मदर अगर एक्सपायर हो जाए तो उस बच्चे को अगर कोई और मदर पा ले तो वो बच्चा जो है उसे ही अपनी मदर को तब चिलाता नहीं से शोर नहीं मचाता कि मतलु कि इस का मतलब कि पैदा होने के टाइम पर कुछ ना कुछ ऐसा हुआ कि बच्चा अगर बच्चा इसा हुड़े करता था कि ये लिद्ध का बच्चा है जाहे एदमल्स का बच्चा है जरहें ए ben का बच्चा है और यह जो identification it is not permanent हम इसे बदर भी सकते हैं सो बच्चे का पैदा होना और अपनी मदर को identify करना यह एक mechanism है यह एक process है और इस process को हम लोग बोलते हैं imprinting तो imprinting क्या है imprinting एक ऐसी technique है यहां पर मदर जो है वह अपने बच्चे के contact में आने के बाद कुछ ऐसी चीज करती है जिससे कि बच्चा जो है वह recognize कर देता है कि यही मेरी मदर है चाहे वह कव है जो है वह लिख करके बच्चे को दिखाती है चाहे वह human being है चाहे वह वह वर्ड अब बोलोगे कि को ने लिख किया तो लिख करने में शायद कुछ ऐसा किया हो कि उसकी बादी के ओपर कोई chemical लग गया वह identify कर लिया जाए what about in case of human being and birds तो बच्चे यह जो चीज है जो बच्चे को दी जाती है जिससे बच्चा identify करता है इसे हम बोलते हैं फेरोमोंस तो imprinting और फेरोमोंस इन दोनों का आपस में बहद कहरा संबंद है क्या होता है कि imprinting एक identification है कि उसके ओपर हमने एक labeling कर दी हुई है कि आज से यह identify कर ले यू belong to me only और यह जो labeling है इस labeling के लिए जो चीज चाहिए उसे फेरोमोंस कहते हैं 11 में आपने हार्मोंस के बारे में तो सुना होगा कि chemical messenger होते हैं जो बाया ब्लड केरी किये जाते हैं लेकिन हार्मोंस के साथ साथ एक और चीज होती है जिसे हम फेरोमोंस कहते हैं तो फेरोमोंस भी chemical messenger ही है जो एक आर्गनिजम प्रड्यूस करता है और यह एफेक्ट करता है अदर आर्गनिजम को उसके behavior में यह बदलाव लाता है बट डिफरेंस इस हार्मों बाया ब्लड केरी किये जाते हैं और फेरोमोंस बाया एयर केरी किये जाती हैं काम दोनों आलमोस अपने हिसाब से करते हैं हार्मों गलैंड को इंफ्लेंस करते हैं कि तुम अपना काम करो जा अपने काम को बंद करो फेरोमोंस आर्गनिजम को इंफ्लेंस करते हैं उस आर्गनिजम में पैरमों जाएंगे depending upon the nature of the pheromone सामने बाले आर्गनिजम का रिस्पांस बदल जाएगा वो एग्रेश्टिव भी हो सकता है वो प्रोटेक्टिव भी हो सकता है depending upon किस टाइब का फेरोमोन छोड़ा गया है जैसे कि हम बात कर लिए जाए तो आपने देखा होगा कि जो बिच है मतलब फीमेल डॉग तो जब यह इस्ट्रस पिरिट में आती है उस पिरिट में जहां जहां यह फीमेल जाती है उसके पीछे कितने कुते जो है मतलब जो डॉग है वो आजाते है फार मेटिंग परक्पस वो कैसे है क्योंकि जो पीरिट्स मतलब इस्टर साइकल में फीमिल चल रही होती है वो एक फेरोमोन से रलीज करती है और यह जो फेरोमोन है वो विदिन 2 km के डिस्टेंस में जितने भी डॉग है वो उस फेरोमोन को स्मेल करते हुए उस पर्टिकुलर वीच के पास पहुंच जाते हैं तो देखिए यह जो फेरोमोन था यह सेक्स अट्रेक्टेंट था क्योंकि उसे कॉपलेशन करवानी है और बच्चे बैदा करने है लेकिन हम फेरोमोन के फंक्शन को कंफाइन करेंगे किसी एक आसपेक्ट पे इस इंप्रिंटिंग तो इंप्रिंटिंग में क्या होता है कि इनके सब हिमन बिंग और एनि अदर एनिमल्स जब वो बच्चे को उठाता है तो हमारी बॉड़ी भी फेरोमोन चोड़ती है और वो क्या करता है हमारी बॉड़ी की जो वो फेरोमोन से जिसे गंद कहते हैं उसे वो कर लेता है कि यही मेरा बॉलांगिंग पेरेंट्स है अधर नहीं है इसी तरीके से जब गाय अपने बच्छे को अच्छे से चाट रही होती है तो इसके चाटने के टाइम भी क्या होता है कि उसकी टंग से बड़ा चाथा फेरोमोन निकल रहा होता है और उसकी पूरी बॉ बच्छे इंग भी जब एक से निकलते हैं मतलब जब हैसिंग होती है उसमें से बड़्स के बच्छे चाहीं वह चिक्स है यह जैसे वह बाहर निकलते हैं तो जो पहले गस पोजर उनको मिल जाता है वो उसी को फालो करते हैं तो अबिसली बात है मेजार्टी आप केसिस में उसकी मदर ही होगी जो इंकुबेट कर दी होती है एक्स हो जैसे बच्चा निकला उसके कॉंटेक्ट में आएंगी लेकिन जब मदर आसपास में ना हो और हैचलिंग हो जाए तो जब बच्चा बाहर आता है अगर आप उस बच एंड इस प्रैक्टिकली परफॉर्म बाई कॉनार्ड लोरंज कॉनार लोरंज जो है वो एक इतालोजिस्ट है इतालोजिस्ट वो होते हैं जो एनिमिल के बिहेविर को स्टडी करते हैं तो कॉनार लोरंज ने डक्स के एक्स में से जब डखलिंग निकले तो उनको अपने पास रखा और थोड़े देर के अंदर ही उन्होंने रिकुनाइज कर दिया कुनार लोरेंज को ऐसे मदर तो जहां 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 वहां डखलिंग जो है वह पहुंच जाते थे कुनार लोरेंज चाहके भी उन डखलिंग को समझा नहीं सकता था कि I don't belong to you तो that is the reason कि imprinting का इतना जवदस्त impression होता है तो बच्चों आज जो हमने discuss किया वह एक नए चीज थी वह चीज क्या थी वह था what about imprinting यही कारण है कि mostly जो गाउंवाले लाके में जैसे मैं भी चोटा था तो मेरे भी parents कहते थे कि अगर पेड़ चड़ोगे तो nest में बच्चों को बिल्कुल टच नहीं करना उनके एक्स को बिल्कुल टच नहीं करना क्योंकि अगर हम उनके एक्स को नेस्ट को अजा उनके हैचलिंग को टच करेंगे तो हमारा जो फेरमोन है वो smell कर लेंगे तो वो हमें अपना parents consider से वो नेस्ट में रहते हुए भी अपने आपको आइसोलेट कर देंगे विकास वो consider करेंगे कि यह हम में से नहीं है तो नोडोड हमारे parents जो है वो फेरमोन को नहीं जानते हैं वो इस idea को पका जानते थे कि कुछ होता है जिसकी बज़े से birds जो है वो अपनों के बीच में भी अलग हो जाते हैं जैसे हम उसे touch करते हैं बस उसी वक्त उनकी जो imprinting है वो चेंज हो जाते है नमबर वन imprinting is not inborn नमबर टू imprinting can be molded यह जैसे मैंने पहले बोला कि imprinting inborn नहीं होती है उसका प्रूफ है कि जब बच्चे पैदा होते हैं mother touch देखती है तब यह mother को follow करते है और कोई बोलेगा ने ने यह तो innate ही था तो मदर की replacement में अगर हम touch करेंगे तब भी बच्चे वैस में discuss की है बट काफी मजएदार topic होगा और आपको अच्छे से समझ आए होगी thank you